सो हेलो दोस्तों, welcome to back my new videos. तो दोस्तों आज की वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ pf के रिलेटेड। दोस्तों pf में फिर से बहुत बड़ी खुशखबरी लेके आया हूँ। दोस्तों वो खुशखबरी ये है कि जैसे मान लीजिए अगर आपका भी pf में अगर क्लेम सेटलमेंट किया है, अब क्लेम सेटलमेंट करने के बाद में उसमें भी आपने मतलब जैसे आपका स्टेटस जो है वो कैसे चेक करते हैं और उसमें क्या क्या प्रोसेस है, और जो क्लेम सेटलमेंट होता है ना उसका जो एक आ, मतलब आ, बोलते हैं कि उसको जो एक प्रिंट आउट निकलता है, तो उसमें प्रिंट आउट में ना जो क्या क्या डिटेल्स होती है, तो आज की वीडियो में मैं आपको वही चीज़ें डिटेल्स बताऊंगा। जो Claim Stutas आप सेटल करते हो ना, तो वो Claim Stutas का जो चेक होता है, कहीं ना कहीं उसमें जो हम अमाउंट डालते हैं, हमारा uan number जो होता है और हमारा जो KYC का होता है, हमारा मोबाइल नंबर जो होता है, हमारे जो एड्रेस होते हैं, वो सब सारी चीज़ें आपको वहाँ पे देखने को मिलेंगी। तो दोस्तों चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, चैनल पर नए हैं तो फटाफट चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब, बेल आइकन को कर दीजिए ऑन लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए, और एक लाइक कर दीजिए, एक छोटा सा कमेंट कर दीजिए। इससे ये होगा कि हमें पता चलेगा कि आपको वीडियो कैसा लगा। तो चलिए देर ना करते हुए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आपको बताते हैं कि आपका जो pf में आपका जो Claim सेटलमेंट स्टेटस है उसको आप कैसे उसका प्रिंट आउट जब निकालते हैं तो कैसे उसे चेक किया जाता है, क्या चीज़ उसमें डिटेल डिटेल्स डाली जाती है।
तो दोस्तों जैसे मैंने आपको बताया कि जो pf में एक और भी खुशखबरी आ चुकी है, तो वो खुशखबरी क्या है, तो चलिए मैं यहाँ पे आपको सर्च करके दिखा देता हूँ कि क्या वो खुशखबरी है। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको अपने pf को यहाँ पे सर्च कर लेना है। खाली pf आपको सर्च करना है। pf जैसे सर्च करेंगे, सर्च करने के बाद में आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर चलिए हम थोड़ा वेट करते हैं, नेट स्लो है बट ये जो ओपन होगा तो यहाँ पे हम आपको सारा प्रोसेस आपको दिखाएंगे कि कैसे ये वर्क करता है। देखिए यहाँ पर हमारा जो है ये pf ओपन होके आ चुका है। ओपन होके आने के बाद में यहाँ पर आपको फर्स्ट वाले ऑप्शन पे देखेंगे, यहाँ पे यूएन लिखा है, यूएन पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे यूएन पे आप क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद में आपको यहाँ पर देखिए आपके साथ सा-, सामने कोई दूसरा पेज ओपन हो जाएगा। देखिए यहाँ पे हम क्लिक करते हैं और क्लिक करने के बाद में यहाँ पर हम देखेंगे कि हमारे सामने जो पेज ओपन होगा उसमें हमें क्या-क्या डिटेल्स डालनी होगी और क्या-क्या डिटेल्स प्रोवाइड करनी होगी। तो चलिए हम थोड़ा सा वेट करते हैं और इसके बाद में जैसे ये ओपन होता है मैं आपको सारी डिटेल्स प्रोवाइड करूँगा और बताऊँगा उसमें जो एक और खुशखबरी आई हुई है वो क्या है और कैसे उसे हम प्रयोग करते हैं, कैसे उसे हम यूज़ करते हैं। तो दोस्तों इस तरह से देखिए ये पेज ओपन हो गया है। ओपन होने के बाद में यहाँ पे आपको सर्च करना है अपना uan number. तो यहाँ पे uan number अपना सर्च करने के बाद में पासवर्ड डालना है, अपना uan number डालना है। हमारा जो पासवर्ड है चलिए हम यहाँ पे इसको डाल देते हैं।
और इसके बाद में ये डालने के बाद यहाँ पे हम साइन इन पे क्लिक कर देते हैं। साइन इन पे जैसे क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद में यहाँ पर देखेंगे तो हमारा जो पेज है pf का जो पेज है वो ओपन होके आ जाएगा। दो ऑप्शन आएंगे, एक प्रोसीड लेटर, तो लेटर पे क्लिक कर देना है। लेटर पे जैसे क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद में आपके सामने कुछ इस तरह का आपका फाइल ओपन हो जाएगा। आपका जो pf का हो वो लॉगिन हो जाएगा। लॉगिन होने के बाद में आपको ऑनलाइन सर्विस में आना है। वहाँ पे आने के बाद में आपको थर्ड वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और नीचे से सेकंड वाले ऑप्शन पे ट्रैक Claim Stutas. जैसे ट्रैक Claim Stutas पे आप क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद आपने जितनी बार क्लेम सेटल्ड किया रहेगा, जितनी बार सेटल्ड किया रहेगा उतना बार आपको सेटल्ड बताएगा, जितनी बार आपका रिजेक्ट हुआ रहेगा उतनी बार आपको रिजेक्ट बताएगा। तो दोस्तों यहाँ पर चलिए मान लीजिए कि मेरे पास एक क्लेम सेटल्ड है तो मैं उसको डाउनलोड करता हूँ और यहाँ पे डाउनलोड अगेन पे क्लिक कर देता हूँ। जैसे डाउनलोड अगेन पे क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद में आपका ये जो फाइल है ये डाउनलोड हो जाएगा। इसके बाद में चलिए हम एक बार फिर से इसे हम क्या करते हैं, डाउनलोड करते हैं। बट हम अभी हमारा जो फाइल है वो ओपन होके आ चुका है एडोब मतलब पीडीएफ फाइल में, तो हमें उस पर क्लिक कर देना। उस पर जैसे क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद में यहाँ पर देखिए ओपनिंग में थोड़ा लोडिंग लेगा, क्योंकि लोड लेने के बाद में ओपन होगा। तो जैसे ये ओपन होगा, ओपन होने के बाद में इसमें जो डिटेल्स है मैं आपको वही बताऊंगा कि इसमें Claim Stutas करने के बाद में, सेटल करने के बाद में जो डिटेल्स होती है क्या-क्या इसमें आता है, कि मतलब कितना अमाउंट हमने सेटल्ड किया या फिर कितने मोबाइल नंबर्स हमारे यहाँ पे लिंक है, और इसके बाद में एड्रेस कौन है, बैंक अकाउंट आपने कौन डाला है, वो सब सारी चीज़ें यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगी। तो थोड़ा हम वेट करते हैं और इसके बाद में हम आपको बताते हैं कि कैसे होगा। तो चलिए ये देखिए ओपन होके आ चुका है। आने के बाद में यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, ये देखिए हमारा जो ये पेज है ओपन हो गया। थोड़ा मैं जूम करता हूँ, जूम करने के बाद आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। हमारा ये देखिए मोबाइल नंबर है और इसके बाद में यहाँ पे uan number है, यहाँ पे हमारा नाम है। ग्यारह जुलाई दो हज़ार अठारह को हमने डेट ऑफ ज्वाइन पे क्लियर किया था। पैन कार्ड नंबर हमारा वहाँ पे ये। इसके बाद में यहाँ पे हमने अमाउंट जो क्लिक लिया था वो पाँच हज़ार रुपये था। तो दोस्तों इस प्रकार से आप ना ये स्टेटस चेक करके आपको पता चल जाएगा कि आपका मतलब जो आ, कौन सी बैंक है। और देखिए यहाँ पे H D F C bank हमारा है। ये सब सारी डिटेल्स यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगी। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, सब्सक्राइब करना। मिलते हैं हम अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।